हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा egg pepper masala कैसे बनाया जाता है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और बिल्कुल नई रेसिपी है। आप इस रेसिपी को ट्राई करके देखिए, आपने इतना टेस्टी egg pepper masala कभी नहीं खाया होगा जितना टेस्टी आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ। और आप इसको घर में इतनी देर में बना सकते हैं जितनी देर में हम कोई सिंपल सब्जी बना के तैयार करते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले एग बॉयल करेंगे। तो यहाँ पर ठंडा पानी लिया मैंने कढ़ाई के अंदर और उसमें हम एग ऐड कर देंगे। कभी भी उबलते हुए पानी में अंडों को बॉयल करने के लिए नहीं डालना चाहिए, उससे क्या होता है एग ना टूट जाते हैं। तो ये देखिए छः पीस मैंने कढ़ाई में एग डाल दिए हैं। इसके बाद गैस की फ्लेम चालू कर देंगे, साथ में एक छोटा चम्मच नमक ऐड कर देंगे। ग्रेवी बनाने के लिए दो प्याज और तीन टमाटर लिए यहाँ पे मैंने। जो टमाटर हैं उनको रफली काट लीजिए और मोटा मोटा काट के आपने इनको ग्राइंडर जार में डाल देना है। इसके साथ में पाँच से छः हरी मिर्ची डालते हैं। जो हरी मिर्च मैंने यूज़ की है ना, तीखी कम है। अगर आपके पास मिर्ची तीखी ज़्यादा हो तो कम यूज़ कर सकते हैं आप इसको बनाने के लिए। ये देखिए टमाटरों की प्यूरी बना ली है और जो मैंने प्याज लिया था उसको बारीक काट लिया है। इस तरह से आपने प्याज को काट लेना है। अब इसके बाद हम इसका मसाला बना के तैयार करेंगे egg pepper masala का। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच काली मिर्च का लिया है, एक छोटा चम्मच इसमें मोटे वाली सौंफ डालेंगे और इसके साथ में एक छोटा चम्मच आपने साबुत जीरा डालना है और तीन से चार आपने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डालनी है, साबुत वाली। कश्मीरी लाल मिर्च ना हो तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह आप कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में इन मसालों को थोड़ी देर पका लेना है ताकि इनके अंदर जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए और जो मसालों का फ्लेवर है वो एक्टिवेट हो जाए। तो एकदम लो फ्लेम में दो से तीन मिनट तक मसालों को ड्राई रोस्ट कर लीजिए। और यही सिंपल सा मसाला है जिससे ग्रेवी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो देखिए मसालों का कलर हल्का सा चेंज हो चुका है। इसके बाद आपने इनको ना ठंडा कर लेना है। ठंडा करके हम इनको ग्राइंड करेंगे। चलिए इनको मैंने ठंडा करके मिक्सी ग्राइंडर जार में डाल दिया है और इनका एक पाउडर बना के तैयार कर लिया है। देखिए इस पाउडर का यूज़ आप चिकन को बनाने के लिए भी कर सकते हैं। तो चलिए अब ग्रेवी बनाते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई ली है और उसमें दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। जैसे आपका ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए, सबसे पहले आपने इसमें बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है और अब आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है और प्याज को आपने अच्छी तरह से पकाना है जब तक प्याज का जो कलर है लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। कंटिन्यू पलटा आपने यहाँ पे चलाते रहना है ताकि सारे प्याज में एक जैसा कलर आए। और क्या देखिए जब प्याज का कलर ऐसा हो जाए, गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू लो कर देनी है और इसके बाद आपने आराम से प्याज को पकाना है। अगर आप इसके बाद तेज़ गैस में प्याज को पकाएंगे तो प्याज ना जल जाता है। इसके बाद आप साथ में एक छोटा चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। पेस्ट को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और लो फ्लेम में आपने अच्छे से पेस्ट को पका लेना है ताकि इसका जो स्ट्रॉन्ग फ्लेवर है ना वो ख़त्म हो जाए। तो प्याज का कलर देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसके बाद आपने ना एक छोटा चम्मच भर के इसमें dark soya sauce डालनी है और साथ में आपने इसमें थोड़ा सा ना पानी डाल देना है ताकि सॉस जो वो यहाँ पे जले ना। और गैस की फ्लेम आपने लो रखनी है। लो फ्लेम में dark soya sauce को भी पका लेना है। इससे ग्रेवी में टेस्ट तो अच्छा आएगा आएगा ना, कलर भी बहुत ही बेहतरीन आएगा।
और इसके साथ में पिसे हुए टमाटर भी ऐड कर देते हैं और थोड़ा सा पानी मैंने टमाटरों के साथ और ऐड कर दिया है। अब आपने टमाटरों को अच्छी तरह से प्याज के साथ जल्दी से मिक्स कर लेना है ताकि प्याज का जो कुकिंग प्रोसेस है वो यहीं रुक जाए। इसके साथ में आपने आधा चम्मच इसमें नमक ऐड कर देना है और नमक को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं ग्रेवी के साथ में। अब आपने टमाटरों को तब तक पकाना है जब तक टमाटर पकने के बाद अच्छी तरह से ऑयल ना छोड़ दें। साथ में मसाले ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच आपने इसमें धनिया पाउडर ऐड करना है और एक से डेढ़ चम्मच आपने इसमें पेपर मसाला ऐड करना है। ये देखिए, ये वही मसाला है जो हमने बना के तैयार किया था। तो डेढ़ छोटा चम्मच मैं इसमें मसाला ऐड कर रहा हूँ। बाकी जो मसाला है वो मैंने बचा लिया, पूरे मसाले का यूज़ नहीं किया है। थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, थोड़ा सा इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो तीखे वाली लाल मिर्च पाउडर के यूज़ मैंने यहाँ पे नहीं किया है क्योंकि जो काली मिर्च है ना, इससे ही ग्रेवी तीखी हो जाती है। ऊपर से कवर कर दीजिए, अच्छी तरह से मसालों को और टमाटरों को पकने दीजिए। जब तक टमाटर और मसाले पकने के बाद अच्छी तरह से ऑयल ना छोड़ दें। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं मसालों ने यहाँ पे पकने के बाद अच्छी तरह से ऑयल छोड़ दिया, मसाले अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। इसके बाद हम इसमें एक कप पानी ऐड कर देंगे क्योंकि टमाटर, प्याज, मसाले सब चीज़ें अच्छी तरह से पक चुकी हैं, फिर आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए, इतनी थिकनेस रखनी है, ज़्यादा पतली ग्रेवी नहीं करनी है। ऊपर से कवर कर दीजिए, एकदम लो फ्लेम इनको पकने दीजिए। तब तक हम एग को फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने एग को ना 12 मिनट तक पकाया और 12 मिनट में अंडे जो है ना वो अच्छी तरह से पक जाते हैं। इसके बाद आपने अंडों को ना ठंडे पानी में डाल देना है और इसके बाद आप एग को ना छील लीजिए। तो धीरे धीरे आपने टेबल के ऊपर एग को मारना होता है। उसके बाद एग का जो छिलका है वो सॉफ्ट हो जाता है और इस तरह से आप उसके बाद एग को ना छील सकते हैं। तो ये देखिए, एग को आपने इस तरह से छील लेना है। छीलने के बाद आपने क्या करना है, एग को ना वन बाई टू कर लेना है। इस तरह से वन बाई टू कर लीजिए और वन बाई टू करने के बाद अब आपने इनको ना फ्राई कैसे करना है वो दिखाता हूँ। एक पैन लेना है, उसमें आपने एक क्यूब बटर का डालना है। गैस की फ्लेम आपने यहाँ पे मीडियम रखनी है और बटर को थोड़ा सा मेल्ट होने दीजिए। जैसे आपका बटर आधा मेल्ट हो जाएगा, इसके बाद आपने ना एक प्याज लेना है, उसको मोटा मोटा स्लाइस काट के डालना है और प्याज को बटर के साथ जल्दी से मिक्स कर लेना है। इससे आपका बटर भी नहीं चलेगा और प्याज भी अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और जो एग हमने काट के रखे थे ना, वो एग सारे के सारे डाल देते हैं पैन के अंदर और इसके साथ में ऊपर से हल्का सा नमक स्प्रिंकल कीजिए और जो पेपर मसाला बना के रखा था वो भी आपने ऊपर से डालना है यहाँ पे। अब आपने गैस की फ्लेम तेज करनी है और नीचे वाली साइड से एग को ना अच्छी तरह से शैलो फ्राई होने दीजिए। अब मैंने इसमें प्याज क्यों डाला, जब ये प्याज एग के साथ पक के ना मसाले के अंदर जाएगा ना तो ग्रेवी का टेस्ट देखेगा बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। और जो हमारी तीखी ग्रेवी है ना प्याज के साथ, उस ग्रेवी में ना मिठास भी आएगी। तो ये देखिए, इसके बाद आपने एग को ना पलटी कर देना है। तो आराम से पलटी कीजिए क्योंकि एग योक जो है ना उसको आपने अलग नहीं करना है। मैंने थोड़ा ज़ोर से टॉस कर दिया था तो आपने नहीं, आपने देखिए पलटी की सहायता से इनको आराम से पलटी कर लेना है और तभी पलटी करना है जब नीचे वाली साइड अच्छा कलर आ जाए। तो ये देखिए, एग हमारे अच्छी तरह से शैलो फ्राई हो चुके हैं और प्याज भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है। चलिए इसको भी ग्रेवी के अंदर डाल देते हैं। तो ग्रेवी ने देखिए फिर से पकने के बाद यहाँ पे ऑयल छोड़ दिया है और जो एग हमने रखे थे वो भी सारे के सारे ग्रेवी में डाल देने हैं। और इसके साथ में आपने थोड़ा सा इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है। अब इस डिश में ना एक चीज़ मैं मिस कर गया हूँ, यहाँ पे मैंने करी पत्ता का यूज़ नहीं किया है। अगर आपके करी पत्ता ना तो ज़रूर डालिएगा इस ग्रेवी के अंदर। अच्छी तरह से एग को मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद एग को ना ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एग भी गर्म है, ग्रेवी भी गर्म है। सिर्फ आपने इनको मिक्स करना है और गर्मा गर्म राइस के साथ आपने इनको सर्व कर देना है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.